हेलो दोस्तो स्वागात आप सभी का हमारे यूट्यूप चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे सीट्ट टेट 2019 जी आंदोस्तो इस वीडियो में डिसकस करेंगे सीट्ट math plus pedagogy section जी यां दोस्तो इस वीडियो में 30 questions आपके सामने आने वाले हैं अगर आपने 30 में से 30 प्रत्नों के सही उत्तर देते हैं तो मतलब समल लिजे आप paper के लिए पूरी तरीके से तयार हो गए तो सभी questions के आपको full explanation मिलेगा तो 208 December 2019 की पूरी तयार ही last time दोस्तो चला बिल्कुल तो super fast revision जी यां दोस्तो कुछी minutes में आप देखेंगे 30 प्रत्न तो दोस्तो चली वीडियो को जल्ली से सुरू करते हैं गर आपको हमारे चैनल पन्या तो चैनल को पहले subscribe के लिजेगा जिससे आने वाली वीडियो की हर एक notification आपको सबसे पहले मिले और इस वीडियो को अधिक सदिक अपनी दोस्तों साथ WhatsApp ग्रूप में share करिएगा उन से पूछेगा आपके कितने questions सही हो रहे हैं तो दोस्तो चली एक बाद जल्ली से quick revision करते हैं दोस्तों आपके paper में questions Hindi और English दोनों में दिया गए होंगे तो आपको सिर्फ Hindi को देखना है क्योंकि Hindi में questions आप ज्यादा अचीते समझ सकते हैं तो understanding आपके अच्छी रहेगे तो दोस्तों चली direction देख लेते हैं पहले निर्देश क्या दिया गया है निर्दिकित प्रस्मे को उत्तर देने के लिए सबसे सही विकल्प का चुनना है आपको ठीक है पहला प्रस्मे क्या रहा दोस्तों आपका कि प्रात्मी कच्छाओं में बच्चे गडित में क्या सीखते हैं इसके आकलन का ध्यान किस पर हमें नहीं होना चीए तो दोस्तों आपके सामने चार विकल्प पर गडित और धाराणों को समझना गडित भासा को विकास या गडित की समस्याओं का जवाब देने में सटीकता या तरक कोसल का विकास तो इसका सही आंतर दोस्तों हो जाएगा आपका क्या होगा गडित की समस्याओं का जवाब देने में सटीकता ठीक है विकल्प नमबर सी बिलकुल करेक्टा अंतर इसका हम लोग डीपली एनलाइस करते हैं क्या अंसर है देखी प्रात्मी कच्छाओं में बच्चे गडित में क्या सीखते हैं इसका आगले अंतर का कौसल विकास गड़त किस प्रकार किया जाना चाहिए। पहला विकल्प बना कर दूसरा है प्रतिकात्मक प्रतिनिदीत्तो का उपयोग नुकरम होगा सबसे पहले अपको अनुवार प्रदान करना फिर भाअ की माध्यम में समझना ठीक ना भाजा की माध्यम से समझना फिर चित्र बनाना और लाश में प्रती कात्म प्रतिनीदित्व का उपयोग करना जिग यहां दोस्तों कि आपने कितना भी मैट में पढ़ रखा उसको फाश्क रिवाइज कर रहे हैं तीसरा कोश्चन दोस्तों क्या है एक बच्चे ने नीचे दिए मतलब नीचे दिखाया अनुसार संख्याई घटाई हैं देखे निम लिकित में से कौन सा कथन बच्चे के घटाओं के सीखने का बहुत कराता है कि 83 में से उसने तेज घटाया तो यहां पर उसका अंतर आ रहा है चौशट अब भाई आप सोचे रहे हों गया कि आट में से दो गया च्छे तो आया लेकिन तीन में से तीन घटा चार कैसे आ गया तो इसके सामने चार विकल्प पहले देखते हैं तो कभी भी आप ऐसे आंतर को तो देंगे नहीं कि भाई यह गलती करेगा बार बार अभ्यास करेगा तो भी तो गलती करेगा तो सही आंतर दोस्तों देखें कि बच्चे द्वारा की गई गड़ती है संक्रिया क्या थी 83 में से तेज घटा रहा 64 इससे सपश्ट होता है कि बच्चों को घटाओ की प्रक्रिया में इस थानी मान के बारे में गलत धारणा है हैं ठीक दोस्तों इसका सही आंतर यही होगा तो हमारे विकल्प नमबर दोस्ते हैं आपर यह वाला सही था हमने सीधे आंतर को पूरा अनलाइज कर लिए अब अगला कोशन दोस्तों देख बनाना और उसका संगतन प्रगती रिपोर्ट का विकास और बच्चों के अधिकम के साथ एक इक ईकरत आकलन होनाची है फिर प्रगती रिपोर्ट का विकास होनाची है और चौता दोस्तों बच्चों की अधिकम और प्रगति की प्रति पूश्टी की रिपोर्टिंग और उसका संचार करना चाहिए, आपका A वाला विकल्प यहाँ पर जो देख रहे हैं, यह करेक्ट है, आपको इसको सिरीज से सजाना था बस, पांचवा प्रसंट दोस्तों क् रोमन अंकों का उपयोग आम तोर पर हिंदू अर्भी अंकों जैसी संख्याओ के लेखन में क्यों नहीं किया जाता है, यह दोस्तों आपको बताना है, विकल्प इसके देखते हैं पहले, रोमन अंकों इस्थानी मान का नियूजन नहीं करते हैं, इसलिए इन अंकों का कि बच्चे अंग्रीजी वर्ड वाला और रोमन अंकों में भ्रमित हो जाते हैं, क्या सही आंतर होगा, देखें पहला विकल्प आपका था हैं यहां पर, इसको यहां पढ़ते हैं दोस्तों कि रोमन अंक इस्थानी मान का नियूजन नहीं करते हैं, इसलिए इन अंकों का प्योग आम तौर पर हिंदू अर्वी अंको जैसी संख्योग के लेखन में नहीं किया जाता, तो दोस्तों का सही आतरवार विकल्प को था, यह वाला आतर बिल्कुल करेक्ट था, ठीक है न, अगला प्रसम देखते हैं, 6 नमर क्या हमारे सामने, एक सिच्चक अपनी उद्देश से क्या होगा, यह आपको बताना है, पहला विकल्प दोस्तों कि यह एक बहुती रोचक गतिविदी है, जिसे आकार के ओधारडा को पुना देखने के लिए खाली समय में किया जा सकता है, दूसरा विकल्प दोस्तों, बच्चे अपनी भासा में वस्तूओ को स गहन मनाता है, जिसे चौथा विकल्प दोस्तों यह एक उपयोगी गतिविदी है, जो एक बच्चे को आकारों का परिचय कराती है, तो सही आंतर दोस्तों होगा आपका सी वाल विकल्प, क्या था सी वाला हमने दोस्तों भी पढ़ाता है, ठीक हैं इसको यहाँ देखते है कि सिच्चक द्वारा अपनी कच्चा को, उनके परिवेस में मौजिद वस्तों के भौति गुडों को अपने सब्दों में समझाने के लिए प्रोस्ताहित करता है, ऐसी गतिविदी करने के पीछे सिच्चक और देश से बच्चों को अनुपचारिक रूप से किसी वस्तों क के बहुती गुडों का निरिच्चड करने का उसर देना है, जो आकारों के बारे में उनकी समझ को गहन परिचे कराती है। सिच्च को द्वारा चर्चा की जानी चाहिए। समुहित करके और उनकी चमता कुन साथ प्रस्ण देना ची है। सिच्च को गडित कच्चा में बच्चों को एक साथ समुहित रखना ची है। ताकि वे एक दूसरे से कुछ सीख सकें, यदि सिच्छक सभी बच्चों को एक साथ समुईत रखकर सिच्छड कारे करता है, तो निर्ग्यों के बच्चे सिच्छा को सही रूप में ग्रहण नहीं कर पाएंगे, ठीक है न? अब दोस्त अगला प्रसने देखा जाएं, तो नौवा कोशन दोस्त वमारा क्या रहा है आपके सामने, कि गड़ित में सीखने के प्रतिफल इसलिए विक्सित किये गएं ताकि गड़ना के लिए बच्चे को लगू विदिया बताई जाएं, कि विबिन सेचिडिक सर्वेचडों में बच्चे की उपलब्दी बढ़ाई जाएं, कि दोस्त तीसरा विकल बच्चों द्वारा हासिल की जाने वाली कच्छावर, दच्छिता और कौसल को परिभासित किया जाएं, कि दोस्त अंति विकल की वर्थ की अंत परिच्छाओं क अगला प्रस्तों देखें, कि दस नमर हमारा क्या है, कि निम लिकित में से एक अच्छा में हो रहा, कौन सा कार है, एक गति विधी आपको ये बताना है, सिचक समझाते हैं कि प्रस्तने कैसे हल करें ये, कि बच्चों द्वारा कविता कुरूप में गिंती का वाचन, कि बच्चों का अन्विसर्ड में लगाना, बच्चों का अन्विसर्ड में, तो सही आतर दोसर इतका डी वाला होगा, दिये कैसमझ विकलकों में, बच्चों का अन्विसर्ड में लगाना ही एक गति विधी आधारित प्रक्रिया है, ठीक है, ग्याराना होगा कोश्चन दोस् कि क्रम बदता दोस्तों, फिर तीसरा विकल पर संख्या का यादरचिक रूप से पढ़ना या समूव बनाना, सही आंतर दोस्तों होगा, मारा वाला सी वाला विकल पर भी दोस्तों अमने जो देखा, संख्या का, संख्या नाम यादरचिक रूप से पढ़ना, ठीक है, पढ़ लंबाई गुड़े चोड़ाई उतर दिया, शेतरफल के अधारड़ा के बारे में बच्चे की समझ के बारे में आप क्या कह सकते हैं, पहला विकल दोस्तों बच्चे को शेतरफल के अधारड़ा के बारे में कुछ जानकारी नहीं है, कि दूसरा विकल बच्चे ने किसी भी बंद आकार के छेतर फल के समाने विचार को IIT के छेतर फल कِ रूप में उपयोग किया तो कि वहाई बच्चे द्वारा दिया गया उक्तर निश्चित रूप्स यह पष्ट करता है कि बच्चे ने किसी बंद आकार के छेतफल के समाने विचार को आयत के छेतफल में उप्योग कर लिया है ठीक है? फिर तेरा नमर कुशन दोस्तों देखेंगा हम लोग की गड़ीत सीखने के समभन में निम लिखित में कौन सा कतन सत्य है? पहला विकल्प दोस्तों, गडित सीखने के लिए एक कठीन विस है, ये वाला क्याम तोर पर लड़किया गडित में कमजूर होती है, ये तो अलगी विकल्प दोस्तों, हर कोई गडित सीख सकता है, तीसरा विकल्प, और चौथा विकल्प दोस्तों क्या है, कि गडित केवल क कठोर अभ्यास से सीखा जा सकता है सही आंतर दोस्तों क्या होगा विकलत नूमर nrc वाला ता जो पिए आपने देखा लाश्ट में कि हर कोई गड़ित आपका सीख सकता है जिए आदोसे एक विकलत तो बिल्कुली बेकारता कि घड़ित लड़के हैं गड़ित में कमजूर हो कि पाइथा गुरस प्रमे को सिखाने के लिए एक सिचक ने एक सीट वित्रित किये जिस पर समकोड़ वाले चार त्रिबुजों को खीचा गया था और बच्चे को त्रिबुज की भुजाओ की बीस सम्मंद खोजने के लिए कहा जाता है उप्यूक्त परिसिती में सिचक ने जिस पर समकोड़ वाले चार त्रिबुजों को खीचा गया था और बच्चे को त्रिबुज की भुजाओ की बीस सम्मंद खोजने के लिए कहा जाता है उप्यूक्त परिसिती में सिचक ने आग्मन विदी का प्रयोग किया आग्मन विदी के अंतरगत सरो प्रतम उधारण प्रस्तूत किया जाता है तत्पश्यात नियम बताया जाता है इस प्रकार उप्यूक्त प्रस्त में सिचक ने आग्मन विदी का प्रयोग किया है ठीक दोस्तों आज का अंतिम कोश्चन दोस्तों इसमें रहेगा पेड़ोगोजी का फूर इसके बाद हम लोग सुरू आटरो flour going झाल से काौन सा कत्तन संकलपना मांचित्र के बारे में सत्य नहीं यह आपको बताना है पहला विकल्ब दोस्तों कि संकलपना मांचित्र अंत्र सम्मंदित और रहाव ऌर उन्हें जोडने की लिंक का संग्र्या प्रसूत करते हैं कि दूसरा विकल्ब संकलपना मां सिच्च को द्어रा बनाया जाना चाहिए कि तारता के विकल्फ दोस्तों संकल्पन मानचित प्रकर्ती में पता नुक्रमित Ciao कि चौता विकल्ब दोस्त आपके संकल्पना मांचित नय सिछड को पूरो ग्यानते जोडने में सहाइक होता है। इसका सही आतर दोस्त आपने विकल्पना मांचित केवल सिछ को द्वारा ही बनाया जाना चाहिए। तो इसके आतर को डिफाइन करते हैं लोग देखें पूरो ग्यानते जोडने में सहाइक है संकल्पना मांचित अंता संबंदित और और उन्हें जोडने वाले लिंक का संग्रा प्रस्तूत करते हैं उप्यूक प्रत में संकल्पना मांचित केवल सिछ को द्वारा बनाया जाना चाहिए यह कतन पूर्दा असत्य है ठीक दोस्त तो दोस्तों हमें यही बताना था कि कौन सा कथन यहां पर सत्य नहीं है मतलब असत्य कथन को हमें बताना था तो यही इसलिए इसका आप जो करेक्टाम तरोगा बीविकल्प होगा अब चलिए दोस्तों 16 नंबर से आपके सामने थोड़े से तो इसमें बचे डरते हैं तो पहले 15 नंबर पैड़ा होगा जी कोई भी कर सकता है 16 नंबर दोस्तों क्या था दो बटे तीन प्लस दो बटे पांच चलो हिंदी इंगलेस में बताए इने कन्फूजन कर इसको अटा दीजे ने तो कहेंगा यह सब एक्यूम दे रखा है तो दो बटे तीन प्लस चार बटे गए एक बार जाएगे नपाड़ा 15 नीचे किना गए 22 सॉद्वाग फाल नीचे सेसफ़ सबसे पहला लिखते है ऊपर दोस्तों सेसफ़ल लिकेंके साथ नीचे लिखेंके 15 ठीक है ना तो यह सिंपल ता तरीका है अगर ऐसे करें तो आपनों कभी कथी नहीं करेंगे के साथ बटे पंद्रा तो विकल्प नंबर सी वाला सही है 17 कोशन दोस्तों क्या देरा का तो दिए गया आकारों में के लिए निम विखित में कौन सा कसन ठीक नहीं यह आपको बताना वह चार विकल्प हैं कौन सा कसन ठीक नहीं है यह बताना है कि सभी समांतर चितुरबूज य यह वाला कि इनमें से दो सम्क्राइब यह यह दो आयत है तो दोस्तों आपको पताना कौन सा अंतर यहां पर सही होगा तो दोस्तों इसका विकल्प नंबर बी वाला देखे जा रहा है इसमें से एक समांतर चितुरबूज नहीं है यह वाला आपका अंतर करेक्ट हो ठीक है ना अब दोस्तों देखेंगा हम लोग 18 नमर कोश्चन सिंपल था निम लिकित में से कौन था 111111 संख्या का प्रती नीजित तो करता है देखिए कोश्चन थोड़ा अजीब आया था काफी बचे कंफीज हो है काफी वच्चों ने ये पहला वाले सी वाले विकरब टिक कुछ बच्चे दोस्तों कि रोमन वाली सेंख्या रोटिक मार के ने किसे सही होगता दोस्तों आऄ दिखाते हैं आपको ठारोए में क्या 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 पहले 1100 को फिर 1100 फिर 11 को जोड़ लीजे सबको यहां पर जोड़ना है यह वन वर न आगया यहां वन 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 टू तो लॉजिकली देखना जाए तो तीसरा वाले भी आपको लग रहा हो गयार कि प्रतिनीदी तो करता है फिर यहां पर सबको यह नहीं पता था कि जोड़ना भी है तो जोड़कर करें तो दोस्त आपको आंतर 12 ट्रपल होना आगा तो यह गलती काफी बच्चों ने की थी तो आपको ध्यान में रखना है 19 नमर कोश्चन के दोस्तो बिंदू ए और बी नीचे दिखाए गई नमर रेका पर संख्या का प्रतिनीदी तो करते हैं अब इसका आप देखने कैसा इसका आंतर डिफाइन क्या गया है प्रसना सार दो बिंदू के बीच के दूरी दोस्तों ठीक है नहीं आपर दे भी रखा है ठीक है दोस्तों फिर बी से ए तक कुल 11 बिंदू है बी से लेकर दोस्तों ए तक कितने बिंदू है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और 11 तो 211 बिंदू से 11 गोड़े 2000 कर दें तो 22,000 रिकाहिए आगा तो दोस्तों एसे विकल्प आपका है करेक्ट हो जाएगा देखिए कोश्चन था असार नहीं थे खाली आपको थोड़ा लॉजिक लगाना रहता है बीस नमर कोश्चन दोस्तों क्या है एक बटे 16 किलो ग्राम चीनी से इतना किलो ग्राम चीनी के कितने पैकेट बनाया जा सकते हैं देखिए पहले इसको यह लिखा ना तीन से एक बटे चार तो इसको दोस्तों फोड़ा गुड़ा करके सही के लिजे चार गुड़े तीन करें प्लस एक जूड़े चार तीया बारा मतलब थेरा बटी हो जागा आपका चार यह सब छीज आपको थोड़ा ध्यार में रखना होगा तो कितने बनाए जा सकते हैं इसमें एक बटे सोला का तो यहां से बावन है था ठीक इसका विकल नमबर यह सही है अब अगला कोशन दोस्तों जली से देखते हम लो तो दोस्तों अगला कोशन क्या रहा हमारा 21 नमर ठीक 21 नमर कोशन की हरीज ने 18 बचकर 40 बजे अपनी यातरा स समाप्त किया तो यातरा पूरा करने में लिया गया समय होगा तो दोस्तों सबसे पहले हरीज से अपनी यातरा सुरू कप किजी ते 18 बचकर 40 मिनट से देखे हाप पर समय यह था शुरू करने का और समाप्त करने के समय दोस्तों 22 बचकर 20 ठीक है न तो 22 में अठारा 40 घटा तो दोस्तों आपका सही आंतर हो जाएगा विकल्प नमबर ए तो घटागर दोस्तों आपको दिखा देते हैं पहले कि 22 बचके 20 मिनट ठीक 22 कितना तब 22 बचकर 20 यातरा शुरू हुई थी यहां दोस्तों लाश में घटार इसको ध्यान दिजेगा और खतम को भी थे 18 चालि मिनट हैं इसको यह काम करते हैं इधर सीधे जो हासिल देंगे तो घंटे में देंगे तो इसको यह काम कर सकते हैं 21 घंटा करके इधर कर दें 80 मिनट तो कोई फरक तो नहीं पड़ेगे ना बात तो ही लिका है नीचे 18 और 40 लिका अब 200 घटाएंग तो आसान इस घट तो जब घंटे से मिनट में हासिल जाएगा तो वाई सीधे 60 मिनट का हासिल जाएगा एक का हासिल नहीं जाएगा अगला question 22 नमर कहा रहा है इसको देखते हैं कि 200 ml और 300 ml माप वाले बर्तनों का उपयोग करके 2000 ml आयतन की एक बाल्टी भरने है ठीक दोस्तो 200 ml और 300 ml के बर्त 200 ml है ठीक है तो चलिए 200 जरा आंसर हम लों देखते हैं तो जैसे हमारे विकल नमर डी वाला बताएगा याला सही नहीं है दोस्तों अगर हम 6 गुड़े 200 कर दें मतलब 200 ml का एक बाल्टी हमको लेना है और एक हमको लेना है 300 ml का तो दोस्तों पहले लिखा है ना पहले 200 ml वाल 200 ml कर देंगे और दूसरा लग 300 ml है तो मतलब 6 गुड़े 3 कर देंगे 600 ml तो ठारा सो 200 जोड़ें तो 2000 ml बन जाएगा फिर दोस्तों यह अलब विकलब जाएक कि पहला 200 गुड़े 4 कर देंग 2 चोके 8 3 चोके 12 8 12 और 8 20 होता यह भी हो जाएगा साथ दूनी 14 220 यह भी हो गया त तो यह सब चीजे ध्यान में रखना है तो कोशन्स अगर आप आएंगे तो वी दिन सेकेंड कर सकते नहीं आता तो आप लोग परिसान रहेंगे कुछ नहीं होगा 30 नमर कोशन्स दोस्तों क्या है किनिम निखित में से 7.1 गुड़े 3.85 बटे 9.09 का सबसे अच्छा नुमान कौन सा है ठीक है आपके सामने 4 विकलब देख रहें दोस्तों तो कैसे करेंगा यह देखने इसके आंतर को 30 नमर कोशन्स तो दोस्ति यालो विकलब आप देख रहें सबसे अच्छा नुमान होगा क्योंकि 7.1 दोस्तों इसका मतलब होता है आपका 7 3.85 का मतलब दोस्तों क् जो हो जागे दोस्तों आपका 4 कैसे हो जागे दोस्तों जीसे 5 हटेक है यह पर हो जागे 3 2.9 तो 9 हटा हैं दोस्तों है आपका 7 गुडे 4 नीचे 9 2.09 तो दोस्तों जब यह पहला आप 9 2.1 और यह खटा देख तो 9 यह बचेगा तो हमारा विकलब नमबर बिल्कुल अंसर होगा बागी के दोस्तों जो विकल्प तो जरा देख लेते हैं लिखा था साथ गुड़े तीन देखिए पहला विकल्प पिसले गलत हो जाता है दोस्तों जब यह आठ इधर आएगा तो यहां चार हो जाना चाहिए तो यहां तो गलत है उसके बाद दोस्तों जरा ग्रीट पर बनाये गए आयत का परिमाप क्या होगा यह आपका आयत बन रहाए ठीक है दोस्तों जरा गिल लिजे इसको काउंट करना पड़े आपको कितनी उनिट्स का देखिया आंतर है आपको देख समूं सीधे आंतर को तो आंतर दोस्तों देखिए कैसे ग्रीट में एक चोटा वर्ग आपको चार इकाई का है तो ग्रीट की एक बुझा दोस्तों आपकी दो इकाई की होगी इस प्रकार ग्रीट पर बनाये गए आयत का परिमाप क्या होगो दोस्तों इसको जरा देखते हैं तो दोस्तों आपने आयत का परिमाप का फर्मूला पढ़ रखाओ को टू प्लस लंबाई प्लस चोड़ा है आपने यह फार्मूला पढ़ा ना आयसका प्रिमा मिकालने के लिए तो यहां पर दोस्तो जरा देख रहे होंगा आप लोग क्या लिखा एबी प्लस डीसी तो दोस्तो एबी उपर वाला डीसी नीच इसको जोड़ लिया गया फिर दोस लिखता वर्ग आपकर कितने चार इकाय तो एक बूचा दोस्तो आपके दो इकाय की हो गई तो दोस्तो आप जेह रहे होंगे किसे यूनिट या सोड़ी इकाय तो दोस्तो हो सकता भी आपके मन वह मैं नूपर ओर होगी किया दो कांस आया देखे समझसे रएं को स्टा ओड आफ एकाई कामे नहीं जो है W VC ॐ तो रख तो नहीं žाट क्यों हुआ कॉर्फ कर भर स्चेटरफल तो यहीं बात लीखी तो यहां पर कोशन में डारेक्ट लिख दिया जाता तो आप समझ नहीं पाते हैं तो मतलब यहां पर हमने अंडर रूट चार किया तो इसका मन दो आया था क्योंकि इसका दो से यूनिट लिखा है इसको ध्यान दे पड़िए एक छोटा वर चार वर के सेंटीमीटर बोला होता त कुछ लेकिन कोशन पूछने वाले भी वाई सीटेट का पेपर देने वाले हैं तो थोड़ा सा कंफूजन तो देगा है ना वो पेपर में नहीं तो सभी बच्चे तीस में तीस नहीं पाहेंग मैंत में फिर 25 नमर कोशन क्या दोस्तो एक बच्चे ने पांच विश्यों में कुल कितने अंग प्राप्त दिक्योंगे 375 तो दोस्ता आप में बताना तो मात दे तो कुल प्राप्त अंग था 375 और कुल विश्यों से 205 भाग कर लिए 75 आ जाएगी तो मात दीका आपके कौन तो हो जाएगा विकल्प नमबर एक आसान तो कुशन सा दोस्तों खाली आप टोटल विशे भी 5 से 75 अंग प्राप्ति किये तो 75 गोड़े 5 जो भी आए उसमें 5 से भाग करती हैं देखिए दोस्तों यहां पर 6 विश्या और कुश्या और विश्या होता ना तो यहां पर आंदर भी 75 ना आता तो आप सोचे नहीं को 75 अंग का मतलब 75 है ऐसा नहीं है ठी वाला बनाना दूस्तों और 500 मोडणों अपसा दोसम कर नंबर 20 यहां डिये न इक हम कि वीचा STEPHANार इसको आप अपनी दिमाघंए करके तो 27 गश्यार क देखते हैं या रिड भाग दोस्तों यह देख रहे होंगे यह आपका 40 दे रहा है 1 by 2, तो हमें बताने दोस्तों यह white वाल 1 by 8 वाल भाग कितना होगा, तो दोस्तों कैसे करेंगे देखें, निम्नांकी चार्ट में दोस्तों लाल भाग 40 है, जो की पूरे चार्ट का अर्दक है, मतलब दोस्त 80 कर देंगे, दोस्तों तो हमें पूरा भाग मिल जाएगा, मतलब कितना आजाएगा 10 भाग, ठीक है न, 1 by 8 गुड़े 40 नहीं करेंगे, इसको ध्यान में रखना में 1 by 8, मतलब पूरे का दोस्तों आपको दे रखा 1 by 8, तो मतलब 1 by 8 गुड़े 80 करेंगे, ठीक है न, तो यह कन्फूज करने के लिए आपको ऐसे कुश्चन पूशे आते हैं, अठायत नमर प्रतने निम्ना के ठोस आकार का निरिच्छडा को करना है, तो देखते हम भाई कौन सा ठोस आकार है, तो निम्न में से कौन सा दिये के ठोस की उपरी सता का द्रस से होगा, ठीक है न, दोस्त के कैसी वाला है, एक को देख रहा हूपर, एक को यह ओला होगा, ऐसा नहीं था, 29 नमर दोस्तो कोश्चन के हमारा निम्न लिखित में से किसकी लागत अधिक है, पहला विकल्प दिया गया, दोस्तो मतलब दिया गया, पूछा गया, प्रसने 250 प्रत्यक पैकट वाले 200 आपको दोस्तो की क्या होता है, पूछा गया है, कि किसकी लागत अधिक आएगी, ठीक है न, तो दीखें, दिये के कहतन में विकल्प के अनुसार 250 प्रत्यक पैकट वाले 200 पैकट सा दूसरे विकल्प किनता 250 का 20 दर्जन, मतलब 200 क्या है, एक दर्जन में आपको कुछ भी ह होगा, तो 12 होगा, या एक दर्जन बराबर 12 के लिए आपने पढ़ा होगा, तो 12 यसे याद रखना है, तो 220 दर्जन का मतलब कितना हो गया, 20 गुड़े आप 12 कर देंग, तो आजाएगा 240 पैकट, ठीक है, और पहले आले 200 आपको दिया गया था 200 पैकट, तो सिंपल थी बा मान जाता हैगा, आप कहाएंगे 240 गोड़े 250 करेंगे इसका मान जाता हैगा, तो यही आपका सही आंतर है, अब आज का अंतिम क्ष्चन दोस्तों देखेंगे इस पेपर का फिलाल, कि 1-1, प्लस 1, फिर 1-1, का सम संख्या, पदो का योग होगा, दोस्तों यह बताना है, तो पदो का योग 2-0, सूर्यों हो जाएगा, सम वाले दोस्तों क्या हो जाएगμέ, प्लस प्लस होते जाएगे, मतलब माइनस मैनस भी जुट जाता है, और प्लस वाला तुखट जाएगे, तो मतलब दोस्तों कभी ऐसा हो जाएक विए कड की सौoles === अब दोस्तों देखते हैं अगला पेपर कैसा आया था पेपर में आपके